नमस्ते दोस्तों, आज के वीडियो में डॉक्टर बिस्वरूप रॉय चौधरी द्वारा बताई गई उनके DIP DIET का प्रत्येक स्टेप आपको बताऊंगा। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, एक बहुत ही महत्वपूर्ण डाउट भी आपका क्लियर हो जाएगा। आइए स्टेप वन देख लेते हैं। दोपहर बारह बजे तक आपको केवल और केवल फल खाने हैं। कितने तरह के? तीन से चार तरह के, जैसे मैंगोज, बनानास, ग्रेप्स। किस मात्रा में लेना है ये भी जान लीजिए। जो भी आपका बॉडी वेट है इन केजीज, उसको टेन से मल्टीप्लाई करिए, उतना ही ग्राम्स आपको ये चार तरह के फल बारह बजे के पहले खा लेने हैं। तो यदि आप सत्तर किलो के हैं तो सात सौ ग्राम चार तरह के फल आपको बारह बजे के पहले खा लेने हैं। आइए स्टेप टू देख लेते हैं। स्टेप टू लंच डिनर दोनों के लिए सेम रहेगा। इसमें आपको प्लेट वन और प्लेट टू लेनी है। देखिए प्लेट वन में चार तरह की रॉ वेजिटेबल्स होंगी, different types of raw vegetables, और जो आपका प्लेट टू है आपका स्टैंडर्ड मील रहेगा। आगे देख लेते हैं कैसे बताया गया प्लेट वन के बारे में। ये चार तरह की सब्जियां जो भी आप रॉ फॉर्म में खा सके आप ले लें, जैसे कैरेट्स हो गए, टमाटर, मूली, क्यूकम्बर, किसी भी जो उसको आप रॉ फॉर्म में खा सकें। अब आपका आएगा कि भाई इसकी भी क्या मात्रा रहेगी, तो इसका भी बहुत सिंपल है। जो भी आपका बॉडी वेट है इन केजीज, उसको फाइव से मल्टीप्लाई करें, उतना ही ग्राम आपको प्लेट वन खाना है। यानी अगर आप सत्तर किलो के हैं, सेवनटीन टू फाइव, साढ़े तीन सौ ग्राम चार अलग अलग तरह की सब्जियां आपको प्लेट वन में खा लेनी है। तो इस चीज़ का आप ज़रूर ध्यान रखें। ये सिंपल Calculations हैं, कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है। प्लेट टू आपका स्टैंडर्ड जो होम कुक्ड वेजिटेरियन फूड होगा वही रहेगा। यहाँ पर देख लीजिए, जो भी आप बनाते हैं, रोटी, सब्जी, दाल, चावल, सब कुछ आप खा सकते हैं। बस ये ध्यान रहे कि नमक की मात्रा नाम मात्र है, और रहे भी तो केवल सेंधा नमक, और ऑयल भी पूरी तरह से जो आपका कच्ची घानी का तेल है यही यूज़ करें, रिफाइंड ऑयल तो बिल्कुल भी यूज़ ना करें। कोल्ड प्रेस रहे, नेचुरल ऑयल है वही बेस्ट है। ध्यान रहे कि प्लेट वन आप पहले फिनिश कर लें, उसके बाद ही प्लेट टू शुरू करें। और ये लंच डिनर के लिए सेम रहेगा। ध्यान रहे कि आपको डिनर शाम सात बजे के पहले ख़त्म कर लेना है, क्योंकि सूर्यास्त के बाद खाना का आपके लिए बिल्कुल ठीक नहीं है, और यही आयुर्वेद की भी मान्यता है। आइए यहाँ पे आपको दिखा दूँ अवॉइड क्या करना है। जो पहला वाला पॉइंट है यही काफ़ी डिबेटेबल है, इसको मैं एंड में बता दूंगा। ठीक है, मांस तो खाना पूरी तरह से वर्जित है, अभक्ष्य है, ये तो सबसे घटिया चीज़ है जो एक व्यक्ति कर सकता है। लेकिन उन्होंने मिल्क प्रोडक्ट्स को भी मना किया है, उस बारे में मैं आपको वीडियो के एंड में बता दूंगा। मल्टीविटामिन जितने भी टॉनिक्स, कैप्सूल्स, पिल्स मिलते हैं बिल्कुल भी मत लीजिए, एकदम बेकार होते हैं ये सब। और जितना भी रिफाइंड और पैक्ड फूड है, कुछ भी हो, बिस्किट, ब्रेड, चिप्स, कुछ भी, कुकीज़, एकदम जो भी रिफाइंड और पैक्ड फूड है उसको आपको नहीं लेना है। और पैंतालीस मिनट धूप में आप बैठ जाइए।
और इसके अलावा आप स्प्राउट्स ले सकते हैं, अंकुरित चने हैं, दालें हैं, या बिल्कुल ले सकते हैं। बहुत ही सिंपल इसकी क्वांटिटी रहेगी, जितना वेट है उतना ही ग्राम, यानी अगर 70 किलो के हैं तो 70 ग्राम स्प्राउट्स आप दिन में खा सकते हैं। आप नट्स भी पूरी तरह से खा सकते हैं, जो भी है आमंड्स, पिस्ताशियोज़, मूंगफली है, बादाम है, कैश्यूज़ हैं, लेकिन याद रहे 2 से 3 घंटा भिगा के रखें। लेने के विधि सेम रहेगा, 70 किलो के हैं तो 70 ग्राम आप नट्स एक दिन में खा सकते हैं। इससे आपका देखिए जो क्वालिटी प्रोटीन और क्वालिटी फैट्स दोनों की मात्रा आपको मिल जाती है। और याद रहे ये एडिशन टू आपका जो लंच डिनर ब्रेकफास्ट है वो है। इससे आपका जो पूरा एक बैलेंस है डाइट का वो बहुत ही आराम से मेंटेन हो जाता है। इसके अतिरिक्त भी आप फ्रूट्स खा सकते हैं, स्नैक्स के तौर पे भी खा सकते हैं। और फ्रेश कोकोनट वाटर बहुत ही बढ़िया रहता है भाई, डाब का पानी है, नारियल पानी है, जो मिल जाए, जो अंदर की मलाई रहती है कोकोनट क्रीम, वो भी आप खा सकते हैं। हुंजा टी पी सकते हैं। आपके मन में आएगा कि भाई ये हुंजा टी क्या है, देखिए बहुत ही सरल है इसको भी बनाना। केवल 4 कप आपने फिल्टर्ड वाटर लिया टी पैन में, उसमें आपने डाले 12 पत्ते पुदीना के, 8 तुलसी के पत्ते, 4 हरी इलायची, 2 दालचीनी, 2 ग्राम दालचीनी और 20 ग्राम गुड़। ध्यान रहे गुड़ की बात हो रही है, चीनी की नहीं। चीनी को मैंने सीधे सीधे जहर कहा था। और 5 से 7 मिनट तक इसको आप बॉईल कर लें और फिर अपना लेमन जूस डाल के आप इसको आराम से पीजिए। तो ये आपका पूरा DIP DIET था दोस्तों, आशा है बहुत अच्छा लगा होगा। अब जो ये दूध वाला मैटर था उसको क्लियर कर देता हूँ।
दोस्तों ये जो DIP DIET है, इसमें जो सबसे अजीब बात है जो हर किसी को बहुत हैरान करने वाली लगी कि इसमें बिस्वरूप जी ने दूध और दूध से बनी चीजें यानी घी, मक्खन, दही आदि को वर्जित किया है। अब ये सवाल बहुत ही स्वाभाविक है क्योंकि इस देश में कोई ये कहे कि दूध नहीं पीना है, भला इससे आश्चर्यचकित करने वाली चीज क्या हो सकती है। लेकिन जब मैंने वीरेंद्र सिंह जी के साथ इनका इंटरव्यू देखा जिसमें उन्होंने बताया कि जो देशी गाय का दूध पीते हैं वो मेरे पास कभी ट्रीटमेंट के लिए आए ही नहीं, अर्थात वो कभी बीमार ही नहीं पड़ते, तो इससे ये सिद्ध होता है कि वो देशी गाय के विरुद्ध तो बिल्कुल भी नहीं है और होना भी नहीं चाहिए, वरना उनके समर्थन करने का कोई मतलब ही नहीं रहता। दोस्तों देशी गाय भारतवर्ष आर्यवर्त, चाहे आप लाखों साल पहले रामायण काल में जाएं या हजारों साल पहले महाभारत काल में जाएं, इस देश की परिकल्पना बिना देशी गोमाता के संभव ही नहीं। चाहे इस देश की अर्थव्यवस्था हो, इस देश की आध्यात्मिकता हो, आरोग्य हो, पंचगव्य चिकित्सा हो, खेती बाड़ी हो, धन धान्य हो, सभी का आधार जो स्तंभ है वो देशी गोवंश है। इसीलिए इसको आपको किसी के भी सर्टिफिकेट की कोई भी आवश्यकता नहीं है। वो जो देशी गाय है, मनुष्य है, उनका जीवन एक दूसरे के सदृश चलता है। वो कोई जंगली पशु नहीं, वो हमारे साथ रहने वाली हमारी माता के समान है। इस चीज को अपने मन में डाल लीजिए और यही सत्य है और यही इस देश का आधार है।
दोस्तों, यहाँ पर ये जरूर मैं कहना चाहूंगा कि यहाँ पे मैं बार-बार वर्ड रिपीट कर रहा हूं देशी गाय, मैं होलिस्टियन, फ्रीजियन इन सब की बात नहीं कर रहा, क्योंकि याद रखिए जो देशी गाय का दूध है या उससे बने जितने भी उत्पाद हैं, चाहे घी हो, मक्खन है, दही है, ये सीधे-सीधे अमृत हैं। और गोमूत्र गोबर पूरा मिला के पंचगव्य चिकित्सा बनती है। और आज लोग इतना रोते हैं जैविक खेती के लिए, अरे भाई जैविक खेती है क्या? गाय बैल इन्हीं लोग के जो गोबर है, गोमूत्र है, इसी से तो आपकी जैविक खेती होगी, ना कि वो घटिया जो फर्टिलाइजर्स यूरिया वगैरह यूज करते हैं। यहाँ पर मैं ये फिर से बता दूं कि जो पैकेट में मिलने वाले होलिस्टियन, फ्रीजियन, जर्सी गाय का वो दूध है जिसमें ए वन और ए टू दोनों बीटा केसिन होते हैं, वो बहुत ही खतरनाक है, क्योंकि याद रखिए ए वन जो बीटा केसिन है उसमें बी सी एम सेवन नामक एक पेप्टाइड होता है और सारा खेल यहीं पर है, क्योंकि उसी की वजह से आपको इंटेस्टिनल प्रॉब्लम से लेके देखा गया कि इस B C M seven peptide की वजह से heart problems, diabetes, even cancer तक हो सकता है। इसलिए जो पैकेट में दूध आपको मिल रहा है, चाहे वो किसी भी ब्रांड का हो या टेट्रा पैक में दूध मिल रहा है, उसके ऊपर कोई भी गारंटी नहीं ली जा सकती। उससे बहुत सारे सवाल उठते हैं और वो सही में आपकी सेहत के लिए ठीक नहीं है। और जहां तक बात है जर्सी गाय का जो दूध का न्यूट्रिशनल प्रोफाइल होता है वो भी, और जो देशी गाय के दूध का न्यूट्रिशन, उसमें जमीन आसमान का फर्क है। इसलिए उन दोनों को आप कंपेयर कभी नहीं कर सकते। वो एक अलग ही चीज है और देशी गाय का दूध पूरी तरह से अमृत है, वो एक अलग ही चीज है। तो इस दोनों के फर्क को आप जरूर समझ लीजिएगा। मैं आशा करता हूं आपको ये जो पूरा डा-, डाउट था, ये गाय का जो मैटर था इसमें, वो समझ में आया होगा। और याद रखिए देशी गाय का दूध ही सर्वोत्तम है, अन्य किसी का नहीं। तो आशा करता हूं DIP DIET जो आपको डिटेल में बताई बहुत ही अच्छी लगी होगी। कृपया सभी के साथ शेयर कर दें। और जो दूध का मैटर था जिसको लेके बहुत सारा सवाल उठ रहा था, वो भी बहुत ही संक्षिप्त में आपको क्लियर किया। आगे कभी विस्तार में भी ये इस पर वीडियो बनाऊंगा, ये क्या है भाई ए वन ए टू मिल्क का केस। तो वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। ओम नमस्ते।